देखे जैसे कि आप भली भाती जानते हैं कि इससे पहले मैंने जो एक वीडियो बना कर आप सभी को जनकारी प्रवाइड करवाया था कि अगर आपका भी सहारा में पैसा फसा हुआ है तो चार ऐसे सोसाइटी के जो पैसे है न उसको वापस करने के लिए ओनलाइन जो आवधन है उसको शुरू किये जाने के लिए पोर्टल का जो लॉंचिंग है उसको कर दिया गया है तो अभी पोर्टल पूरी तरह से लाइब है तो आज किस वीडियो में आपको हम सहारा रिफॉंड ओनलाइन आवधन करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने जा रहे हैं कि आप किस तरह से आवधन कर सकते हैं और मैं आपको रिकुमेट करूंगा कि एक बार ता मंत्री जो अमीत सहाजी है उनका एक वीडियो है वीडियो आप जरूर देखेंगे मैं लिंक डिस्क्रिप्स बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया हूँ वहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि उन्होंने साब सब कहा हुआ है कि आपका चाहे जितना भी मतलब पैसा जमा है उसमें से किवल जो है फर्स्ट में जो है दस अरपे आपको ट्रायल बेस में दिया जाएगा ठीक है तो कैसे फॉर्म को फिल करना है सभी जनकारी इस व प्राउजर में eg2net.com सर्च करेंगे तो फर्स्ट में जो आपको वे साइड मिलेगा इसको यहां से ओपन कर लेंगे ठीक है यहां पे आप देखेंगे तो सहरा रिफॉंड ऑनलाइन करने का जो है लिंक हमने प्रवाइड कर दिया है यहां पे आप क्लिक कर सकते हैं और क्लि इन चार सुसाइटी का ही पैसा रिफंड करने के लिए बोला जाया रहा है और ध्यार रखिएगा आपको जो है दस तक ही मिलेगा आपका चाहिए जितना भी डिपोजिट क्यों ना हो इन बात को ध्यार रखिएगा ठीक है नीचे आएंगे तो यहां पर पचासार से काम आपको करवाणी है ठीक है उसके बाद उनका आधार सीड़ेंड होना चाहिए यहां आपको पैसे नहीं आएंगे क्योंकि आपसे अधार के माधिम से पैसे आपको भेले जाएंगे तो अधार सीटिंग चेक करने के लिए यहां पर हमने एक लिंक दिया हुआ हैै यहां आप क्लिक करेंगे साइट पर आने से ही आपको फायदे होते हैं तो आप यहां पर आके अधार सीटिंग के बारे में जान सकते हैं कि क्या होता है और उसको आप चेक कर सकते हैं यहां पर दिया गया इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर अपना अधार नंबर ठीक है एक काम आपको करवानी है बहुत ज़र्य है अब यहां पर आपको पैसे रिफंड लेने हैं तो फोर रिफंड ऑनलाइन के जो आप्षन है इस पर आपको क्लिक करना होगा तो जो पोटल लॉंच किया गया है पोटल जो आपके सामने आ जाएगा अब यहां पर कुछ प फंड होने वाले हैं और इससे जोड़ी सभी जनकारी यहां पर आपको अल्मोस देखने को मिल जाएगा ठीक है और हम सभी चीजों को कभर करते चलेंगे चुकि किसी परकार कोई दिकत ना हो ठीक है तो यहां पर आप होम पर आएंगे तो आपको जो है जमक करता पंजीकरन का एक option मिलेगा ठीक है इस पर आपको क्लिक करना है अब क्लिक करेंगे तो कहेगा कि अपना अधार का जो अंतिम चार अंख है यहां पर डालिए और उसके बाद अधार से जुड़ा mobile नंबर पता नहीं है तो अब हाई है यहां पर complete हो जाएगा अब यहां पर अधार से जो ही डेटा आपका लिया जा रहा है तो कुछ यहां पर टर्म कंडिशन दिया गया है जिसको आप चाहें तो पढ़ सकते हैं इसमें क्या क्या बाते लिखी गई है आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा तो आपक प्राप्त करें के option पर क्लिक करना है तो इस तरह से आपके अधार के साथ जो भी मुबाइल नंबर लिंक होगा उस पर OTP यहां पर डालेंगे और सत्यापित करेंगे तो आपका सत्यापन यहां पर complete हो जाएगा और आपके अधार से जो भी डेटा है जैसे कि आपका नाम है डेट अबरथ है, फादर का नेम है और आपका जो अधार चीडेट बैंक है तो यहां पर अपको देने का आसकता नहीं है मैं आपको एकजांपल के तोर पर सभी चीजों को क्लियर करके बताऊंगा थोड़ा जबी आपको घबराना नहीं है तो यहाँ पे यह सारे चीज़ा किलियर हो गया कि अधार से आपका नाम ले लिया तो अब आप मेंसे काफी सरलोग कर रहा है कि हमारा जो है नाम मिस मैच है गलत है तो उसके लिए हम क्या करें देखिए आपके पास एक तरीका है आप चाहें तो अपने अधार काड में नाम सुधार करवा सकते हैं उसके बाद ही आप फॉर्म फील कर सकते हैं बट पॉसिबल नहीं है सुधार ना तो आपको वेट करना है उसका भी कोई ना कोई सलूसन आएगा ठीक है साथी साथ आप मेंसे काफी सरलोग भी कहेंगे कि हमारा जो है जो पर्सन है जिनके नाम से पैसे जामा थे ओडेट कर चुके हैं तो अभी उसको भी लेकर कोई ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है हो सकता है कि जो नुमनेटर है जिनको भी नुमनी में डाले हुए है उनके नाम से फॉर्म फील होगा लेकिन अभी उसका कोई अपडेट नहीं है थोरा से वेट करिएगा बाकी अगर आपका सही सारा चीज सही है काफी सर लोग ऐसे कहेंगे कि हमारे अधार काड मोबाइल नंबर लिंक है ही नहीं और परसन जो है बाहर रहते हैं विदेश रहते हैं उस कंडिशन में प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है तो अभी सभी प्रॉब्लम का समधान बहुत जल्द आपको मिलेगा लेकिन फिलाल काउन सा अधार सिटेट बैंक है अटोमेटिकल यहां पर फैज कर लिया है उसके बाद यहां पर चाहें तो अपना इमेल डाल सकते हैं मतलब कि यही जो है बैकल्पिक है लेकिन मैं रिकुमेट करूंगा कि आप डाल दीजिएगा क्योंकि आपको जब भी पैसे आएंगे व कि फॉर्म फील करने का ऑप्सन आएगा अब यहां पर दोस्तों थोरा सा समझने वाली बात है ठीक है और ध्यान से समझेगा नहीं समझेगा तो आप यहां पर गल्ती कर दीजिएगा ठीक है सबसे पहले जो सुसाइटी का नाम पूछ रहा है तो सुसाइटी में चारीं सु बॉंड हो सकता है मैं यह नहीं कहा रहा हूं कि ऐसा ही आपके पास बॉंड होगा लेकिन हां बॉंड आपके पास होगा ठीक है यह फिर असीद भी हो सकता है आपने अगर किया हुआ हर मन्त किया हुआ है तो उसका अलग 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 रसीद होता है एक पास्बुक होता है ठ यहां पर इसका address भी यहां पर रहेगा ठीक है तो इसको एक बार आप देख लेंगे उपर यहां पर दिया रहता है ठीक है तो मेरा जो है सहारियन इनवर्सरियल मल्टी पर्पस सॉसाइटी लिमिनेट के द्वारा जामा हुआ है तो आप यहाँ पर आएंगे तो इसमें आप सलेट कर लेंगे देखिए यहाँ पर इसको सलेट करेंगे जैसे कि आप अपर देख रहे होंगे ठीक है अगर आपका नहीं है अभी तो आ जहीं पे मीलेगा आप यहां पर देख सकते हैं कि आपको जो मैं आपको सबस्तन But जो कि यहां पर दिए हूँ अ अब्र कम मग रहा है अब देख लिए उसके बाद यहां पर काने सांध नहीं रहता है जो आपने संक्षाश्ण किया हूए है उसका ही खाता नमर आपको देना है तो यहां पreं डिया होगा ठीक है मेमस्ट ह पी नमबर तो उपडर बिया गया है और यहां पrieben के पका यहां 다 हमने की विजनकारी आप यहां पे देख सकते हैं कि 64 मन के लिए जामा किया हुए कब जामा हुआ है यहां पर देखने को मिल जाएगा थाइसक दूर दूर ठारे को है ठीक है तीस तरह से इससारे चीजों को आप असानी से फाइंड कर सकते हैं तो यहां पे क्या पूछा हुआ है कि आपका account number ठीक है तो आप देखेंगे तो यहां पर मैंने आपको दिखाया कि जो control number है यह आपका account number है तो उसको आपको यहाँ पे mention कर देना है, अब आप मेंसे काफी सरो लोग ऐसे होंगे, जिनके पास account number उनके bond पे होगा ही नहीं, क्योंकि काफी सरे bond ऐसे है वहाँ पे account number है ही नहीं, तो account number नहीं है, तो आप इसको छोड़ सकते हैं, तेकि यह optional है, भरना यह mandatory नहीं है, आप च सकते हैं, receipt number यहाँ पे इस तरह से आपको मिल जाएगा, यह आपको भर देनी है, ठीके, उसके बाद यहाँ पे अगर आपके पास परमार पत्र है या फिर passbook number है, जैसे कि माल लीजिए, अगर आपने एक बार मतलब fix करवाया होगा, तो आपके पास परमार पत्र होगा, उस कर रहे होंगे, तो उसका एक receipt भी मिलता है, जो भी अपने payment किया, उसका एक receipt मिलता है, तो यहाँ पे पूछ रहा है कि उसका परमार पत्र या भी Passbook नंबर, यह यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो परमार पत्र या पर पास पूक नंबर आप देखेंगे, तो आपको देख टिकेट नंबर यानि की पर्मार पत्र नंबर आपका यहां पर हो गया अगर पास्पूक है तो पास्पूक में जो नंबर होगा वह आप दे सकते हैं मेरे पास्पूक नहीं है ने तो उस पास्पूक नंबर को दे सकते हैं अगर नहीं है तो इसको भी आप छोड़ सकते हैं मै यहां पर 28 2018 को जो है खाता खुला हुआ है तो आप अपने साब से देखेंगे यहां भी आपको देखने को मिल जाता है तो इस तरह से आप डेट को डाल देंगे तो यहां पर जो भी आपका खाता खुलने का देट है उडाल देंगे जैसे कि मैं आपको बताया उसके बाद जो आपको देखने को मिलेगा कंट्रीब्यूशन में यहां पर आंक मीलेगा और यहां पर केरेक्टर लिया ठीक है तो हीसको आपको यहां पर डालना है ओसको टीक बढौत सकते हैं या फिर आपने सोसाइटी से कोई लोन लिया हुआ है तो टीक कर सकते हैं नहीं लिया है तो आप इसको छोड़ देख सकते हैं अब जो भी जनकारी यहां पर दिये हुए है जैसे कि माल लीजे अगर आपके पास एक से अधिक खाता है उसका आपको जनकारी कैसे भरना है उसको भी बताएंगे बिल्कुल भी आपको घवरान नहीं है ठीक है तो फॉर्स्ट वाला जो भी आप जनकारी यहां पर डाले हुए है जैसे कि माल लीजे मैं यह वाला खाता वला डाले हूं ठीक है तो इस खाती की जनकारी के अनुसार में आपे इसका जो परमार पत्र कर लाएं डावा जोडे के option पर config करेंगे देखिए जैसे ही हमने जनकारी को यहां पर डाल दिया है ठीक है और यहां पर जोडे का option पर क्लिक कर रहे हैं तो यहां पर जोड़ना होगा जोड़ने के बाद नीचे आपका यहां पर लिस्ट बनते जाएगा ठीक है फिर दोबारा आपको मान लिजे कोई और आपको एकाउंट नमबर है या फिर कोई और आपने पास्पूट करा होगा खुलवाया हुआ है तो उसकी जनकारी आप डालेंगे फिर द diyor मिनारी ठीक है तो यहाँ पर इस तरह से मतलब पैसे जामा है उन सभी कुर्व ही आपको क्लेम करना है क्योंकि आपको पर ऊबके दिखाना चाहेंगे जहांपे आप आएंगे तो देखिए यहांपे बोला गिया है कि याधी किसी जम्करथा के पास एक से भी सह्राए में पैसे यहां पेड़ने से आपके नाम से ञloud जोड़ेंगे फिर सब्सक्र जोड़ेंगे if i इसके बार होगा क्या दोस्तों कि जैसे ही आप यहां पर दावा जोड़ेंगे जैसे आप मैनुल से बता आ रहे हैं आपको कोई भी आपके साथ सेटिंग नहीं करेंगे ठीक है और सही इंफोर्मेसन आप तक पहुंचाएंगे तो यहां पर देख सकते हैं कि बोला गया है कि जैसे आप दावा जोड़ लेते हैं तो यहां पर आपके सामने इस तरह से लिष्ट बनते जाएगा जिसमें आप इसको चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं इसमें किसी परकार कोई मिस्टेक हो जाता है तो आप इसको एड़ीट भी कर सकते हैं ठीक है और एक बात का ध्यां रखिएगा यहां पर फॉर्म को फिल करेंगे तो पर टेक जो डॉक्मेंट्स है ना अलग-अलग आपको अप्लोड करने का यहां पर ऑप्शन मिल जाएगा जैसे कि जो भी आप दावा जोड़ेंगे उसका डॉक्मेंस आप यहां पर अप्लोड कर लेंगे ठीक है तिस तर बीभाग जो है आपको एक फॉर्मेट दे रहा है ठीक है मैं जैसे कि माल लीजी यहां पर आप जैसे ही दावा जोड़के अगला बटन पर आप क्लिक करेंगे तो यहां पर देखेंगे आपको जो है एक पपत्र जरनेट किया जाएगा ठीक है तो पपत्र यहां पर जरने क किया है भी बताया गया है इस तरह से आपका जो दावा पत्र है इस तरह से आपके सामने दिखाई देगा ठीक है तो इसको आपको सबसे पहले तो प्रिंट करना है प्रिंट करके यहां पर फोटो लगाना है ठीक है सबसे पहले यहां पर फोटो चिपका दीजिएगा और य इस बात को धिहारां तो यहाँ पे आएंगे तो आपको यहंपे दास्तिवेज अप्लोड करेंगे सोरे लिए और pen card को आप चाहें तो यहाँ पर upload करेंगे ठीक है यह बात यहाँ पर बोला गया है अब इसको यहाँ पर upload करेंगे जैसे कि दावय आविदन पत्र आप यहाँ पर upload करेंगे pen card नमबर यहाँ पर दर्ज करेंगे और pen card का जो photo copy है आप यहाँ पर डर्ज करके अप्लोड के अप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो अप्लोड हो जाएगा तो प्रिंट करने के बाद यहां पर सिगनेचर और फोटो लाएक और फिस को स्केन करके अप्लोड करनी है इस बातों का ध्यां रखिएगा ठीक है उसके बाद यहां पर अगला का अ जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो ही online form फिल करके बताया दिया इक ऐसे जो ही form को अपलाई करना है form को अपलाई करने के बाद आपको जो ही वेड करना है 45 दिन के अंदर इन्होंने काया हुआ है कि आपका जो पैसा है आपके खाते में ट्रांसपर कर दिये जाएंगा और उसकी जनकारी है mail के माधियम से या फिर mobile के माधियम से आपको प्राप्त हो जाएगी तो बस एक मेरा छोटा सा प्रियास था जहां तक में जनकारी कठा किया था उसके basis में मैंने वीडियो बनाया हुआ है इस पोटल पर फॉर्म फिल करने से पहले आप जो है अपने हिसाप से उसको देखे समझे जो भी इसका गाइडलाइन है उसको पढ़े उसके बाद ही आवधन करे तो आपको आच्छा बेनिफीट मिलेगा तो बस आज किस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगाए तो वीडियो को लाइक करें चले मिलता है एक नई वीडियो में एक नई टॉफी के साथ अप तक लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद अब जहां भी रहें सुरक्षित रहें स्वास्त रहें बहुत बहुत धनेवाद